दोस्तों very good morning to all of you. आज के इस शानदार वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के इस वीडियो में हमारा जो पहला प्रश्न बना है वो समझते हैं। दोस्तों आज का पहला प्रश्न बना है, एक ऑनलाइन वेबसाइट है जिसका नाम है मिलिट्री डायरेक्ट। तो ऑनलाइन वेबसाइट मिलिट्री डायरेक्ट की एक रिपोर्ट के अनुसार दुनिया में सबसे ज़्यादा ताकतवर सेना के मामले में भारत कौन से स्थान पर आया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, आप सभी के लिए जानना बहुत ज़रूरी है कि भारत इस मामले में चौथे स्थान पर लाई करता है, यानी कि दुनिया में कौन से देश के पास में कितनी बड़ी सेना है, इस मामले में भारत चौथे स्थान पर आता है। भारत के पास में दुनिया की चौथी सबसे बड़ी सेना है, तो ऑप्शन नंबर डी चौथा इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब इसमें आप देख सकते हैं इसका एक फ़ोटो भी जिसमें देखो लिखा है India's military fourth most powerful, दुनिया में चौथी सबसे ज़्यादा पावरफुल जो मिलिट्री है वो इंडिया के पास है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी भारत इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब इसमें हम लोग देखेंगे कि इस लिस्ट में सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट आर्मी कौन सी है, तो ये टॉप के चार देश ऐसे यहाँ पर दिख रहे हैं जिसमें कि पहले स्थान पर आता है चाइना, दूसरे स्थान पर आता है यूएसए, तीसरे स्थान पर आता है रसिया और चौथे स्थान पर आता है इंडिया। ठीक है, तो ये चारों देश हैं जिनका नाम आप यहाँ पर देख रहे होंगे, चाइना, अमेरिका, रसिया और इंडिया, ये चार देश हैं जो कि इस लिस्ट में आते हैं। इसके अलावा अगर आज की डेट में चाइना से कोई भी देश लड़ाई करता है तो ये मानकर चलिए कि उसमें चाइना के विजयी होने के चांसेस सबसे ज़्यादा होते हैं। नोट, एक चीज़ और आपको याद रखना है यहाँ पर कि एक अगर आपसे कोई पूछे कि अपने देश की आर्मी पर सबसे ज़्यादा खर्च करने के मामले में कौन सा देश पहले स्थान पर है, तो अमेरिका जो है ये अपने देश की सेना पर खर्च करने में सबसे पहले स्थान पर आता है और इसके बाद नाम आता है चाइना का। चाइना इस मामले में दूसरे स्थान पर आता है जो कि अपने देश पर खर्च करने के मामले में लिस्ट बनाई जाए तो। अगला प्रश्न है इंटरनेशनल फॉरेस्ट डे, अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? तो हर साल 21 मार्च को, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हर साल 21 मार्च को इंटरनेशनल डे ऑफ फॉरेस्ट मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर देखकर इसको टिक कर देना, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। 21 मार्च को इंटरनेशनल डे ऑफ फॉरेस्ट मनाया जाता है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन बनेगा कि हाल ही में नेशनल फ़िल्म अवार्ड्स, राष्ट्रीय फ़िल्म अवार्ड्स के कौन से संस्करण की घोषणा करी गई है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हाल ही में नेशनल अवार्ड्स के सड़सठवें सिक्सटी सेवेंथ एडिशन। तो ये जो राष्ट्रीय फ़िल्म अवार्ड्स हैं उसके सिक्सटी सेवेंथ संस्करण की घोषणा करी गई है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हैं अनाउंसमेंट ऑफ़ सिक्सटी सेवेंथ यानी कि सड़सठवें नेशनल फ़िल्म अवार्ड। ठीक है, आप इसका फोटो भी देख सकते हैं जिनकी हाल ही में घोषणा करी गई है। <clears throat> ध्यान देने वाली बात यह है कि इस बार ये जो नेशनल अवार्ड्स दिए गए हैं ये 2019 की जो फिल्म है उनके लिए दिए गए हैं। वैसे तो इस अवार्ड को 2020 में दिया जाने था, लेकिन कोविड के चलते ये उस समय नहीं दिए गए थे, इस वजह से अभी 2021 में इन अवार्ड्स को दिया गया है। अब इसमें आप देख सकते हैं इसकी पूरी लिस्ट, कौन-कौन से मूवीज़ को इसमें अवार्ड दिए गए हैं। तो यहाँ पर देखो बेस्ट फीचर फिल्म कौन सी है, तो मलयालम की एक मूवी है जिसका नाम है Marakkar the lion of Arabian sea. Best actor की बात करें तो ये दो लोगों को दिया गया है, शेयर्ड बेसिस पर है, मनोज बाजपेयी और धनुष, इन दो एक्टर्स को दिया गया है। मनोज बाजपेयी को भोंसले मूवी के लिए और धनुष को असुरम असुरन मूवी के लिए ये अवार्ड दिया गया है। तो इसका एक फ़ोटो भी देख सकते हैं। ये सिक्सटी सेवेंथ नेशनल फ़िल्म अवार्ड में 2019 में शेयर्ड एक्टर है मनोज बाजपेयी और धनुष, इन दोनों को ही इसके लिए अवार्ड दिया गया है। साथ ही साथ में अगर हम लोग बेस्ट एक्ट्रेस की बात करें तो कंगना रनौत को फ़िल्म पंगा और Manikarnika the queen of Jhansi के लिए बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड दिया गया है। इसका भी फोटो देख सकते हैं, ये आप देख सकते हैं sixty seventh national film award 2019 में बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड दिया गया है कंगना रनौत को। Manikarnika the queen of Jhansi and Panga के लिए ये अवार्ड कंगना रनौत को दिया गया है। साथ ही साथ में इसमें अगर हम लोग देखें बेस्ट हिंदी फिल्म कौन सी है, तो बेस्ट हिंदी फिल्म दिया गया है अवार्ड छिछोरे मूवी को। तो छिछोरे इसका राइट आंसर हो जाएगा जिसको बेस्ट हिंदी मूवी का अवार्ड दिया गया है। इसी में एक प्रश्न बनेगा कि वर्ष 2019 के सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में किस राज्य ने most film friendly state award जीता है, यानी कि जहां पर फिल्म बनाना सबसे ज़्यादा आसान है, तो मोस्ट फिल्म फ्रेंडली स्टेट जो है ये सिक्किम राज्य को दिया गया है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, सिक्किम को most film friendly state award से सम्मानित किया गया है। इसके बाद में आगे प्रश्न है, हाल ही में किस फिल्म ने सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ गैर फीचर फिल्म पुरस्कार यानी कि नॉन फीचर फिल्म अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो आंसर हो जाएगा एन इंजीनियर्ड Dream. Option number B इसका राइट आंसर हो जाएगा कि नॉन फीचर कैटेगरी में एन इंजीनियर्ड ड्रीम को इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। इसका कवर पेज देख सकते हैं, एन इंजीनियर्ड ड्रीम इस मूवी को नॉन फीचर कैटेगरी में इस अवार्ड से सम्मानित किया, बेस्ट फिल्म का अवार्ड जो है दिया गया है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन बनेगा, हाल ही में रिलीज करी गई global house price index quarter four 2021 होगा में भारत की रैंक क्या है? तो ये क्वार्टर फोर के जो रिजल्ट्स आए हैं इसमें इंडिया की रैंक आई है 56। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ग्लोबल हाउस प्राइस इंडेक्स 2020 में इसमें इंडिया की रैंक आई है छप्पन। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसका डेटा आप देख सकते हैं, यस बिल्कुल सही है, इसकी ये 2020 का डेटा हाल ही में रिलीज़ किया गया है। यहाँ पर 2020 ही होगा, 2021 नहीं होगा। 2020 के क्वार्टर फोर के जो डेटा निकलकर सामने आ रहे हैं उस मामले में इंडिया की जो रैंक है वो आई है छप्पन। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस इंडेक्स को किसके द्वारा? नाइट फ्रैंक के द्वारा जारी किया जाता है। इस मामले में पहले स्थान पर आता है टर्की, दूसरे स्थान पर न्यूजीलैंड और तीसरे स्थान पर आता है स्लोवाकिया। इंडिया की इसमें रैंक आई है छप्पन। तो आप देख सकते हैं इसको भी यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, the country with the biggest house price increase in 2020, यानी कि ऐसे देशों की ये सूची है जहाँ पर हाउस का जो प्राइस है वो बहुत तेज़ी से बढ़ा है। उस मामले में इंडिया जो है छप्पनवें स्थान पर आता है और यहाँ पर पहले स्थान पर आता है टर्की और न्यूजीलैंड दूसरे स्थान पर आता है। किस राज्य ने कुपोषण से लड़ने के लिए समर अभियान की शुरुआत करी है? S double A M A R. तो हाल ही में कुपोषण से लड़ने के लिए झारखंड राज्य में सामर नाम से एक अभियान की शुरुआत करी गई है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो झारखंड में देखो आप देख सकते हैं सामर नाम से इस प्रोग्राम को झारखंड गवर्नमेंट के द्वारा हाल ही में लॉन्च किया गया है, जो कि कुपोषण के खिलाफ लड़ाई लड़ेगा। अब इसका फुल फॉर्म क्या है? S double A M A R का फुल फॉर्म, इसका फुल फॉर्म है strategic action for alleviation of malnutrition and anaemia reduction. ये इसका पूरा फुल फॉर्म हो जाएगा जो कि आपको याद रखना है। झारखंड के सीएम का नाम है हेमंत सोरेन और इसके राज्यपाल का नाम है श्रीमती द्रौपदी मुर्मू।
क्वेश्चन बनेगा कि भारत सरकार की ग्राम उजाला योजना किस चीज़ से संबंधित है? तो हाल ही में चर्चा में चल रही भारत सरकार की जो ग्राम उजाला योजना है, ये सस्ते एलईडी बल्ब से संबंधित है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, सस्ते एलईडी बल्ब से संबंधित ये जो योजना है ग्राम उजाला योजना। इसमें आप देख सकते हैं ग्राम उजाला योजना, इस योजना के तहत ग्रामवासियों को सस्ते रेट पर एलईडी बल्ब दिया जाएगा, जिसकी कीमत होगी मात्र दस रुपये। तो ये भी एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है कितने रुपए का एलईडी बल्ब दिया जाएगा, तो मात्र दस रुपये में साठ करोड़ एलईडी बल्ब देने की योजना हाल ही में सरकार के द्वारा लॉन्च करी गई है। इस योजना का शुभारंभ जो है केंद्रीय ऊर्जा और नवीन एवं नवीनीकरण ऊर्जा मंत्री, जिनका नाम है राजकुमार सिंह, उनके द्वारा इस योजना को लॉन्च किया गया है। पहले चरण में इस योजना को कहाँ पर शुरू किया गया है? तो पहले चरण में इस योजना को बिहार के अर्रा जिले से शुरू किया गया है। और साथ ही साथ में फर्स्ट फेज में कुल कितने राज्यों को इस योजना के लिए चुना गया है? तो आंसर हो जाएगा कुल पाँच राज्यों को इस योजना के लिए चुना गया है। जितने भी पॉइंट्स मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ, हर एक पॉइंट से क्वेश्चन बन सकता है, याद रखना, तभी मैं इसको हाईलाइटेड भी कर रहा हूँ कि पहले फेज में इस योजना से कितने राज्य जुड़े हैं, तो आंसर हो जाएगा पाँच राज्यों में इस योजना को शुरू किया गया है। कौन-कौन से पाँच राज्य हैं? बिहार, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात। ठीक है, तो ये पाँच राज्य हैं जहाँ से पहले फे-, फेज में इस योजना को शुरू किया जाएगा। दोस्तों, शहीद दिवस, जिसको सर्वोदय दिवस या मार्टर्स डे मना बोलते हैं, प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? तो एवरी ईयर 23 मार्च को ये दिवस मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आप देख सकते हैं जिस दिन भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को फांसी दी गई थी, उन्हीं की याद में, स्मृति में इस दिवस को हर साल 23 मार्च को मनाया जाता है। ठीक है, आगे चलते हैं। आज ही के दिन में 23 मार्च को पाकिस्तान, जो कि लाहौर, जो कि पाकिस्तान में स्थित है, आज ही के दिन यानी कि 23 मार्च 1931 को इन तीनों को जो है फांसी दे दी गई थी। साथ ही साथ में महात्मा गांधी जी की स्मृति में 30 जनवरी को भी शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो ऑप्शन आप देखकर टिक करेंगे, अगर आपको जनवरी वाले ऑप्शंस आते हैं तो 30 जनवरी इसका राइट आंसर कर देना, अदरवाइज 23 मार्च इसका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, नस्लीय भेदभाव के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस यानी कि international day for the elimination of racial discrimination प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? तो हर साल 21 मार्च को, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। हर साल 21 मार्च को international day for the elimination of racial discrimination मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हैं international day for the elimination of racial discrimination हर साल 21 मार्च को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। 21 March will be the right answer. इस वर्ष के लिए जो इस दिवस का थीम है वो है जातिवाद के खिलाफ खड़े युवा, यानी कि youth standing up against racism racism. ये इसके लिए, इस वर्ष के लिए थीम हो जाएगा। जितने भी थीम वाले दिवस हैं एग्जाम में बहुत ज़्यादा रिपीटेड होते हैं। अगला प्रश्न है कि विश्व मौसम विज्ञान दिवस यानी कि वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल डे प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? तो एवरी ईयर 23 मार्च को, हर साल 23 मार्च को 23 मार्च को वर्ल्ड मेट्रियोलॉजिकल डे यानी कि मौसम विज्ञान दिवस मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो एवरी ईयर आप देख सकते हैं 23 मार्च को हैप्पी वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल डे मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब अगर हम लोग देखें वर्ष 2021 में इस दिवस का विषय क्या है तो आंसर हो जाएगा महासागर हमारी जलवायु और मौसम, यानी कि the ocean our climate and weather. ये वर्ष 2021 के लिए इस दिवस की थीम हो जाएगी। अगला प्रश्न बनेगा यहाँ पर दोस्तों, किस राज्य के किसानों ने फ्रेश फ्रूट केक मूवमेंट की शुरुआत करी है? तो हाल ही में महाराष्ट्र राज्य में एक मूवमेंट शुरू किया गया है जिसमें क्या होता है कि जब भी बर्थडे सेलिब्रेशन के लिए हम लोग केक इस्तेमाल करते हैं तो उसमें आर्टिफिशियल केक यूज़ किया जाता है, मतलब उस केक में आर्टिफिशियल क्रीम और इन सब चीज़ों से बनाया जाता है। जबकि महाराष्ट्र के किसानों ने फलों के द्वारा बना हुआ जो केक है इसको प्रमोट करने के लिए इस टाइप से इस अभियान को शुरू किया है। तो आप देख सकते हैं इसमें फलों से बना हुआ ये जो केक है इसको हाल ही में महाराष्ट्र में इस योजना मूवमेंट को शुरू किया गया है जिसका नाम है फ्रेश फ्रूट केक मूवमेंट। ठीक है, तो महाराष्ट्र राज्य में इस मूवमेंट को शुरू किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। महाराष्ट्र के जो राज्यपाल हैं उनका नाम है भगत सिंह कोश्यारी और वहाँ की जो कैपिटल है वो है मुंबई। सीएम का नाम है उद्धव ठाकरे, ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है कि गांधी शांति पुरस्कार 2020 किसे प्रदान किया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑप्शन देखकर ही टिक करना, वेरी इंपॉर्टेंट, हर साल पूछा जाएगा। तो गांधी शांति पुरस्कार 2020 जो है ये बांग्लादेश के बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान, बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान को प्रदान किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें ये जो जो अवार्ड है दोस्तों, ये जो अवार्ड है इसकी शुरुआत कब करी गई थी? इसकी शुरुआत करी गई थी उन्नीस सौ पचानवे में महात्मा गांधी जी की 125वीं जयंती के अवसर पर इस अवार्ड को शुरू किया गया था। साथ ही साथ में 2020 में ये अवार्ड किसे दिया गया है, ये हम लोग आंसर टिक कर चुके हैं। नोट, हमने वर्ष 2019 के लिए भी अवार्ड इस बार दिए गए हैं। तो 2019 के लिए जो अवार्ड है ये ओमान देश के स्वर्गीय महामहिम सुल्तान, जिनका नाम है कसूब बिन सैद अल सैद, ठीक है। तो ये जो अवार्ड है ये कसूस बिन सैद अल सैद को दिया, बिन सैद को दिया गया है। तो ये भी आपको याद रखना है, वर्ष 2019 के लिए कबूस, कबूस बिन सैद को दिया गया है और 2020 के लिए बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान को ये अवार्ड जो है प्रदान किया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं गांधी पीस प्राइज 2020 बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान ऑफ बांग्लादेश, इनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ये इनका फोटो भी आप देख सकते हैं। अगला प्रश्न बनेगा, किस क्रिकेट टीम ने सड़क सुरक्षा विश्व श्रृंखला 2020 और 21 रोड सेफ्टी वर्ल्ड सीरीज 2020 और 21 जीत लिया है? तो हाल ही में इंडिया लीजेंड्स ने, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, इंडिया लीजेंड्स ने रोड सेफ्टी वर्ल्ड सीरीज 2020 और 21 का खिताब जीत लिया है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इंडिया लीजेंड्स की टीम का फोटो देख सकते हैं जो कि इस ट्रॉफी को जीतने के बाद में आपको दिख रही है। अगला प्रश्न है, एथेनॉल प्रोडक्शन प्रमोशन पॉलिसी 2021 को अपनाने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? तो हाल ही में एथेनॉल प्रोडक्शन प्रमोशन पॉलिसी 2021 को एडॉप्ट करने वाला भारत का पहला राज्य बना है बिहार। तो ऑप्शन नंबर बी बिहार इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हैं एथेनॉल प्रोडक्शन प्रमोशन पॉलिसी 2020 जो है, 2021 जो है, इसको एडॉप्ट करने वाला भारत का पहला ऐसा राज्य बना है बिहार।
ये यहाँ पर भी आप देख सकते हैं एथेनॉल प्रोडक्शन प्रमोशन पॉलिसी 2021 जो है इसको एडॉप्ट करने वाला राज्य बना है बिहार। अगला क्वेश्चन दोस्तों बनेगा कि हाल ही में ऑल इंग्लैंड बैडमिंटन चैंपियनशिप 2021 प्रतियोगिता में पुरुष एकल का खिताब किसने जीत लिया है? तो आंसर हो जाएगा ली जी जिया। ली जी जिया ने इस प्रतियोगिता में पुरुष एकल का खिताब जीत लिया है। इस फोटो को देख सकते हैं, मलेशिया देश से बिलोंग करने वाले ली जी जिया ने all England badminton championship men's का टाइटल जीत लिया है। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। साथ ही साथ में फीमेल कैटेगरी में अगर हम लोग बात करें तो फीमेल कैटेगरी में इस अवार्ड को नोजोमी ओकुहारा ने जीत लिया है। तो इसमें प्रश्न इस तरीके से बनेगा कि ऑल इंडिया बैडमिंटन चैंपियनशिप 2021 प्रतियोगिता में महिला एकल का खिताब किसने जीत लिया है? Answer will be Nozomi Okuhara. Option number D will be the right answer. यहाँ पर नोजोमी ओकुहारा का फोटो भी देख सकते हैं जिनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। दोस्तों आज का क्वेश्चन जिसका आंसर आपको देना है,
इनका सभी लोग मनाए। लोग अच्छे से पढ़ना,
तो मन लगा के पढ़ना।
मन लगा के पढ़ना।